हेलो एवरिवान और वेलकूम टू मेंटर प्लस आज इस वीडियो में मैं बात करने जा रहा हूँ कि जिनके स्कोर कम है और जिनको जस्ट क्वालिफाइड या 300 के अंदर मांक्स आये हैं वो लोग बहुत प्रिशान होगे कैसे अड्मिशन होगा कॉलेज कंफर्म कैसे मिलेग कि बहुत जग ऐसा होता है कि आप एड्मिशन के लिए जाएं सब बात सही रहती है लेकिन लास्ट में एड्मिशन नहीं मिलती है तो इस वीडियो में मैं वही बात करना जा रहूं कि कैसे अड्मिशन के लिए अप्रोश करना चाहिए और कितना लोइस्ट बजट हो सकता है admission के लिए अगर आप हमारे paid counseling guidance लेना चाहते हैं तो 9319027483 पे call कर सकते हैं इसी नमबर पे whatsapp message भी कर सकते हैं paid counseling क्या-क्या provide की जाएगी वो यहाँ पर दिया हुआ के screenshot लेकि आप पढ़ सकते हैं और अगर management seat के लिए admission है तो जो चीजे होती है वो confirm admission कैसे आपको confirm seat मिलेगी कैसे proceed करना चाहिए counseling without counseling कुछ नहीं होता counseling के थुरू ही admission होती है और कोई state का counseling हो ये dimdino city का counseling हो all india या कोई भी authority हो बिना counseling का admission नहीं होता है तो एक counselor है जो आपको ये बता सकता है कैसे admission के process करना चाहिए कहाँ पर बात करना चाहिए क्या क्या documents आपके पास होने चाहिए NRI के लिए जाना चाहिए क्या NRI के लिए documents होती है या without NRI कैसे admission हो सकता है just qualified score में और government college में NRI की options होती है वो options को कैसे avail कर सकते है सारी चीज़े अगर वीडियो में आप नए है पहली वार वीडियो देर खाएं तो इसको आप subscribe कर लें click on the bell button also and don't forget to like the video तो चलते हैं आप बात करते हैं उन states की जहां पे registration और counseling process बहुत important होता है अगर low score में आपको admission चाहिए confirm MBS की seat चाहिए और इंडिया में चाहिए अगर आपका budget कम है अगर आपका budget ज़्यादा है 70, 80, 90 या 1 CR तक budget है तभी आप MBBS just qualified है मैं इस तरह से करता हूँ कि अगर just qualified score है और आपका budget 80, 90 या 1 CR तक है तभी आप यहाँ paid mission ले सकते हैं इंडिया में आपको MBBS फोरें से करना पड़ सकता है जहां पर 25 से 30 लाग की आपकी total package बनती है पाँच साल की तो राजस्थान एक ऐसा state है जहां पर जो seat है राजस्थान पहले बात मेरे सबसे हाई है जितने भी states हैं जितने भी states हैं उसमें से राजस्थान state में जो कि quota में candidates पढ़ने जाते हैं और उस state में MBBS की तयारी के साथ साथ 10 पलस 2 का भी वहीं पर admission करा लेते हैं तो quota state के जो candidates हैं वहां की merit high इस वज़ा से चले जाती है high merit होने के बाद भी quota में government colleges उतने नहीं है जितने होने चाहिए इसलिए आपको वहां पर government college की जो cut-off जाती है state से वो all India quota से high चले जाती है अब मोवन ऐसा होता है कि जो state की cut-off होती है low रहती है मतलब आपको low score पे भी आपको seat मिलती है state counseling से लेकिन राजस्थान में उल्टा है जब बात करे हो हाँ पर private seat की private colleges में दो तरकी seat है एक है government quota की दूसरी है management quota की seat और NRAI quota की भी seat है तो अगर आप राजस्थान को एक option रखते हैं तो वहां पर आपकी budget हो सकती है 90 से लेकर के 1CR कहीं पर 90, 95, 80 85 तक भी आपको 85 तक में भी seat आपको मिल सकती है राजस्थान स्टेट में और ये seat के लिए आपको NRAI का document भी लगा सकते हैं और without NRA documents भी NRAI sponsor के भी आप जा सकते हैं दूसरा स्टेट है बिहार का बिहार में 6 private medical colleges हैं जिसमें से 3 new हैं और 3 पुराने हैं माता गुजरी देवी वो सिख minority college है कटिहार medical college Muslim minority college सासा राम एक non minority college है ऐसे करके 3 और medical colleges हैं जो की जहां पे MBBS की admission होती है अगर आप MBBS करना चाहते हैं बिहार से और just qualified score है तो हाँ भी आपको 80 से 90 के package में आपको admission मिल जाएगा कैसे admission करना है इसके लिए आप हमें consult कर सकते हैं तीसरी और चौती जो state है हमारे list में वेस्ट बंगाल है और फिर हर्याना की है हर्याना में भी कैए options है जैसे आपको World Medical College है SGT है और वहां पे और भी दो तीन medical colleges है वेस्ट बंगाल में बहुत सारे options हैं आपके पास जो सबसे सस्ता medical college है KPC का और इसके लावे और 6 वहां पे medical college है एक नई medical college जो वहां पे आई है जो की सांतिनिकेतन नाम से है जो वहां पे इस वार पहली वार वहां पे medical की परहाई सुरू होगी और उसमें जो government college जो hospital है वो government का है और दोनों के association पे PPP model का एक नया college है यहां भी tuition fee high रहती है और बैंक गारंटी की डिमांड करते हैं जब बात करें कि राजस्तान में वहां भी बैंक गारंटी का डिमांड करते हैं NMC के यह ऐसा बोला था कि बैंक गारंटी को खत्म किया जाना है अबिबियस admission में और कोई भी college private हो या dimmed हो बैंक गारंटी की डिमांड नहीं करेगा students से लेकिन यह अभी implement हुई नहीं है और अभी भी बैंक गारंटी की डिमांड की जाती है तो इस चीज को भी इस factor को भी धियान में रखना होगा बैंक गारंटी का मतलब यह होता है कि बैंक की तरफ से एक statement इशू होती है और उसमें यह रता है कि आपको first year का तो fee अपने pay कर दिया लेकिन second और third year की fee pay करने की आपके लिए पहले से पैसे या कुछ उसके equivalent property जो जिसके basis पे बैंक आपको बैंक गारंटी इशू करती है उस बैंक गारंटी पेपर को आपको जमा करना होता है at the time of admission तो यह condition है राजस्थान में बिहार में बैंक गारंटी नहीं है लेकिन इस वार से बैंक गारंटी कुछ कॉलेज में आ सकती है वेश्ट बंगाल में वहां भी management से बात करें तो उसको भी neutralize किया जा सकता है वेश्ट बंगाल का भी fee structure काफी हाई है 18 lakhs per year एक ही college है जहां पे fee कम है जो 50 lakhs के आसपास है total fee और एक time pay करनी होती है वो KPC medical college otherwise बाकी जो colleges होँआ पे fee structure हाई है हरियाना medical college में भी आपको 80 से 85 90 तक के budget में आपको college मिल जाएगी बाकी दो state है करनाटका और तिलंगाना और भी state है करनाटका जादा important है क्योंकि करनाटका में number of medical colleges बहुत ही जादा है 28 के आसपास medical colleges है और उहां पे कई तरह की seat होती है एक तो seat होती है जो government quota की seat होती है दूसरी seat होती है management quota की और उसके बाद दो और quota है जो specific quota है Q quota है और NRI quota है तो आप करनाटका state को भी option में रख सकते हैं अगर आपके पास just qualified score है और आप management के थुरू admission लेना चाहते हैं just qualified score पे इंबिबियस में तिलंगाना के भी कुछ minority colleges हैं जहां पे seat खाली रह जाती है या just qualified पे आपको seat मिलती है वहां पे भी फी जो रती 12 से 14 लाग के आसपास है कुछ additional fee लगती है और उसके बाद भी आपका package 80-85 के आसपास total जाता है इसके अलाबे कुछ और भी state है जैसे pondicherry वहां पे ऐसा नहीं कहूंगा कि just qualified पे मिल जाएगा लेकिन आपका score अगर 200-250 है उतर परदेश से जहां पे भी आपको admission मिल सकता है अगर आपके score just qualified नहीं लेकिन 200 प्लस है तो तो यह सारे कुछ options ऐसे हैं जो open state के लिए open state का counseling समझना जाना बहुत जरूरी है अगर डिम डिनोर सिटी पे ही अगर आप अटके रहें तो बहुत ही high package जा सकता है अगर आप MBBS में admission लेना चाहते हैं लेकिन बहुत सारे ऐसे private colleges भी हैं जो अच्छे हैं जहां कि P high रहती है वहाँ पे भी आप focus कर सकते हैं तो एक minimal package में आप admission ले सकते हैं अगर इसके लिए पूरी जानकारी आपको चाहिए कि कहां कहां पे आपको admission मिल सकती है आपके state preference क्या है तो इसके लिए आप हमारे दिये गे number पे contact कर सकते है 9319027483 इस पे आप expert counselor आपको और total package कितना बनेगा hostel भी मिला करके यह आपको बताया जाएगा और कैसे admission किया जाता है कैसे seat मिलेगी so thanks for watching and we will meet again with new video and till then goodbye and take care